Hello everyone, welcome back to Current Affairs by Ravi YouTube channel. और आज की वीडियो में जो है हम वर्तमान में कौन क्या है से जुड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कवर करेंगे। इसमें जो है फ्रेंड्स मैं आपको टॉप 170 क्वेश्चंस करवाऊंगी। इसमें जैन टू अगस्त तक के आपके सभी इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट से जुड़े क्वेश्चंस मैंने इंक्लूड कर लिए हैं। एकदम अपडेटेड लिस्ट है ये आपके लिए। आपने वीडियो जो है शुरू से लेकर एंड तक ज़रूर देखनी है और वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर करना है। अगर चैनल पर न्यू स्टूडेंट है, फर्स्ट टाइम ये वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फ्रेंड्स हमारे इसी चैनल के ऊपर आपको जो है सुबह पाँच बजे डेली करंट अफेयर्स की क्लास प्रोवाइड करवाई जाती है, जिसमें कि most important fifteen questions daily basis पे जो है वो डिस्कस किए जाते हैं विद एक्स्ट्रा फैक्ट्स। अगर आपने डेली करंट अफेयर्स की क्लास पढ़नी है तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। सुबह पाँच बजे जो है आपको वीडियो मिल जाती है डेली बेसिस पे। तो आइए सेशन की तरफ आते हैं, जिसमें कि हम एमसीक्यूज देखेंगे 150 वर्तमान में कौन क्या है से जुड़े। फर्स्ट क्वेश्चन आज का, किसे जो है संघ लोक सेवा आयोग यानी कि यूपीएससी के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? राइट आंसर आपका इस क्वेश्चन का रहेगा friends option number B, Preeti Sudan. तो प्रीति सूदन जो है ये यूपीएससी की नई अध्यक्ष बन गई हैं। आंध्र प्रदेश कैडर की 1983 बैच की सेवानिवृत्त आईएएस अधिकारी हैं प्रीति सूदन। इन्हें जो है फ्रेंड्स यूपीएससी का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। ये किसका स्थान लेंगी? तो ये स्थान लेंगी मनोज सोनी का, जिन्होंने कि अभी रिसेंट में ही जो है अपना त्यागपत्र दे दिया था। अब हम बात करेंगे यूपीएससी के बारे में, क्योंकि यूपीएससी से जुड़ा हमारा क्वेश्चन था, इसके नए अध्यक्ष बने हैं। तो यूपीएससी जो है इसकी स्थापना हुई थी अक्टूबर वन 1926 को। अगर हेडक्वार्टर्स की बात करें तो नई दिल्ली में इसके हेडक्वार्टर्स हैं और संविधान के भाग चौदह के अंतर्गत अनुच्छेद 315 से लेकर 323 में एक संघीय लोक सेवा आयोग और राज्यों के लिए राज्य लोक लोक सेवा आयोग के गठन का जो है वो प्रावधान है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, सीमा सुरक्षा बल यानी कि बीएसएफ, इसके जो नए महानिदेशक बन गए वो कौन बन गए? राइट आंसर रहेगा आपका option number B, Daljit Singh Chaudhary. तो दलजीत सिंह चौधरी जो हैं ये बीएसएफ के नए महानिदेशक अपॉइंट हो चुके हैं फ्रेंड्स। सीमा सुरक्षा बल जो है इसकी स्थापना हुई थी एक दिसंबर 1965 को और मुख्यालय इसके जो है वो है नई दिल्ली में। और फ्रेंड्स जो दलजीत सिंह चौधरी है ना, इन्होंने नितिन अग्रवाल का जो है वो स्थान लिया है। नेक्स्ट आते हैं आपके क्वेश्चन की तरफ। तो जुलाई 2024 में किसे जो है फिर से दो साल के विस्तार के साथ वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद, जिसे कि आप सी एस आई आर भी बोल सकते हैं, जिसे कि इंग्लिश में council of scientific and industrial research कहा जाता है, इसके जो महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। राइट आंसर आपका क्या रहेगा? Option number A, Nallathambi Kalaiselvi.
इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करते हैं तो वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद की पहली महिला महानिदेशक नल्लाथम्बी कलैसेल्वी जो है इन्हें दो साल का विस्तार दिया गया है फ्रेंड्स। नल्लाथम्बी कलैसेल्वी इस पद पर नियुक्त होने वाली जो है पहली महिला है। इन्हें जो है अगस्त 2022 में इस पद पर नियुक्त किया गया था। इन्होंने शेखर सी मांडे की सेवानिवृत्ति के बाद इस पद को जो है वो संभाला था। सीएसआईआर से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको बता देती हूँ। तो अगर बात करें इसकी स्थापना की तो वो की गई थी 26 सितंबर 1942 को। मुख्यालय कहाँ पे है? नई दिल्ली में। नेक्स्ट है आपका, किसे news broadcasters and digital association के अध्यक्ष के रूप में जो है वो नियुक्त करा गया? तो राइट आंसर आपका इसका ऑप्शन नंबर बी है। रजत शर्मा जो है फ्रेंड्स, इन्हें एनबीडीए के नए अध्यक्ष के रूप में जो है वो नियुक्ति मिली है। इंडिया टीवी के अध्यक्ष और प्रधान संपादक हैं रजत शर्मा। इन्हें जो है सर्वसम्मति से news broadcasters and digital association का अध्यक्ष चुना गया है। इन्होंने जो है अविनाश पांडे का स्थान लिया है। एनबीडीए जो है फ्रेंड्स, इसकी स्थापना 3 जुलाई 2007 को करी गई थी और मुख्यालय इसके हैं नई दिल्ली में। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, जुलाई 2024 में किसे जो है भारतीय पुरुष क्रिकेट टीम के नए मुख्य कोच के रूप में नियुक्त किया गया है? राइट आंसर आपका रहेगा option number B, Gautam Gambhir जो है फ्रेंड्स, ये भारतीय पुरुष क्रिकेट टीम के जो है नए मुख्य कोच बन गए हैं। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड यानी कि बीसीसीआई के सचिव जय शाह, इन्होंने जो है गौतम गंभीर को भारतीय पुरुष क्रिकेट टीम का मुख्य कोच जो है वो नियुक्त करा है। वे साल 2027 तक इस पद पर रहेंगे। इन्होंने जो है फ्रेंड्स राहुल द्रविड़ की जगह ली है। नेक्स्ट देखिए, वर्ष 2024 में ओडिशा के जो नए मुख्यमंत्री बन गए वो कौन बन गए? ऑप्शन नंबर ए करेक्ट आंसर रहेगा मोहन चरण माझी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड यानी कि सीबीडीटी, इसके जो नए अध्यक्ष के रूप में फ्रेंड्स नियुक्त किया गया है, किसे नियुक्त करा गया है? तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी है, रवि अग्रवाल जो है इन्हें central board of direct taxes का नया जो है फ्रेंड्स चेयरमैन बनाया गया है। सीबीडीटी के नए चेयरमैन बन गए हैं रवि अग्रवाल। तो आइए सीबीडीटी के बारे में मैं आपको बता देती हूँ। तो वित्त मंत्रालय में राजस्व विभाग का एक हिस्सा होता है केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड। इसकी स्थापना करी गई थी 1963 को और मुख्यालय इसका है नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष 2024 में भारत के जो नए गृह मंत्री यानी कि होम मिनिस्टर बने वो कौन बने? Right answer option number D है आपका अमित शाह।
नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जून 2024 में किसे जो है भारत का नया थल सेना प्रमुख नियुक्त किया गया? Right answer option number B रहेगा फ्रेंड्स आपका, उपेंद्र द्विवेदी जो है इन्हें भारत का नया थल सेना प्रमुख जो है वो बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसे भारतीय वाणिज्य एवं उद्योग महासंघ यानी कि फिक्की इसका जो महानिदेशक है उसके रूप में नियुक्त किया गया? तो फिक्की की नई महानिदेशक जो हैं वो बन गई हैं ज्योति विज, यानी कि आपका option number A correct answer रहेगा। इमेज के थ्रू भी आप इन्हें देख सकते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो वर्ष 2024 में किसे जो है तीसरी बार भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार एनएसए के पद पर जो है वो नियुक्त किया गया है? तो फ्रेंड्स लगातार जो है तीसरी बार भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार बन गए हैं Ajit Doval. Option number B is the correct answer. Friends अगर आपको वीडियो की क्वालिटी और कंटेंट पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। अगर चैनल पर न्यू है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। किसे जो है उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन यानी कि नाटो के अगले महासचिव के रूप में नियुक्त करा गया? Right answer option number A है आपका, मार्क रूटे जो हैं ये नाटो के अगले महासचिव बन गए हैं। नेक्स्ट है हमारा, जून 2024 में ओडिशा विधानसभा का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? Option number B is the correct answer, Surma Padhi को। नेक्स्ट देखिए, जुलाई 2024 में किसे जो है फ्रेंड्स वित्तीय कार्यवाही कार्यबल यानी कि एफएटीएफ के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? तो वित्तीय कार्यवाही कार्यबल की जो नई अध्यक्ष बन गई हैं फ्रेंड्स वो बन गई हैं एलिसा डी आंदा मद्राजो, यानी कि आपका option number B right answer रहेगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करते हैं तो मैक्सिको की एलिसा डी आंदा मद्राजो जो हैं इन्हें एफएटीएफ का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। ये जो है ये टी राजा कुमार का स्थान लेंगी। एलिसा डी एंडा माद्राजो जो है फ्रेंड्स की एफएटीएफ के उपाध्यक्ष के रूप में भी कार्य कर चुकी हैं। वर्तमान में ये जो है ये मैक्सिको के वित्त और सार्वजनिक ऋण मंत्रालय में महानिदेशक के रूप में जो है वो कार्यरत थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2024 पेरिस ग्रीष्मकालीन ओलंपिक के लिए भारतीय दल के शेफ डी मिशन जो है इसके रूप में किसे नियुक्त करा गया? तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी है, गगन नारंग जो है फ्रेंड्स इन्हें 2024 पेरिस ग्रीष्मकालीन ओलंपिक का जो है भारतीय दल का शेफ डी मिशन नियुक्त करा गया था। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करते हैं तो भारतीय ओलंपिक संघ ने 2012 लंदन ओलंपिक के कांस्य पदक विजेता निशानेबाज जिनका नाम है गगन नारंग, इन्हें जो है 2024 पेरिस ग्रीष्मकालीन ओलंपिक के लिए भारतीय टीम का शेफ डी मिशन जो है वो नियुक्त करा है। ये जो है फ्रेंड्स ये मैरी कॉम की जगह लेंगे। मैरी कॉम ने जो है स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं के कारण 2024 पेरिस ओलंपिक के लिए शेफ डी मिशन के पद से जो है वो इस्तीफा दिया था।
करंट में भारतीय ओलंपिक संघ की जो अध्यक्ष हैं जिनका नाम है पीटी उषा, इन्होंने जो है इस नियुक्ति की घोषणा करी है। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन में ना बार बार बात आ रही है शेफ डी मिशन की। तो शेफ डी मिशन जो है ये होता क्या है? ये जो है शेफ डी मिशन, इसका फ्रेंच में अर्थ होता है मिशन का क्या प्रमुख। शेफ डी मिशन ओलंपिक खेलों के दौरान जो है पूरी टीम का एक प्रवक्ता होता है और ये जो है ये संरक्षण समर्थक और चीयर लीड, लीडर्स भी होता है, जो कि सम्मान उद्देश्य से टीमों के प्रदर्शन की रक्षा करते हुए उन्हें प्रेरित और प्रोत्साहित करता है, उसे हम शेफ डी मिशन कहते हैं। आते हैं आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो जुलाई 2024 में पेटीएम पेमेंट्स बैंक के जो नए एमडी और सीईओ अपॉइंट हो चुके हैं वो कौन हुए हैं? Option number C correct answer रहेगा अरुण बंसल। नेक्स्ट देखिए, जुलाई 2024 में किसे सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश के रूप में नियुक्त करा गया? तो सुप्रीम कोर्ट के नए जो है न्यायाधीश कौन बने? ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर रहेगा, ए एंड बी दोनों। तो फ्रेंड्स एन कोटीश्वर सिंह और आर महादेवन जो है इन्हें सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश के रूप में नियुक्ति मिली है। आइए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जानते हैं इस क्वेश्चन से रिलेटेड। तो केंद्र सरकार ने जम्मू कश्मीर उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश जिनका नाम है एन कोटीश्वर सिंह और मद्रास उच्च न्यायालय के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश जिनका नाम है आर महादेवन, इन्हें जो है सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया है। सीजेआई धनंजय वाई चंद्रचूड़ जो है फ्रेंड्स, उनकी अगुवाई में सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम ने वरिष्ठता, योग्यता और न्यायिक ईमानदारी जैसे कारकों पर विचार करते हुए इनके नामों की सिफारिश की थी। वर्तमान में मुख्य न्यायाधीश को मिलाकर कुल न्यायाधीशों की जो संख्या है वो आपकी होगी है 34। आइए सुप्रीम कोर्ट के बारे में जानते हैं। तो भारत के उच्चतम न्यायालय के रूप में 26 जनवरी 1950 को इसे स्थापित किया गया था। मुख्यालय इसके नई दिल्ली में है। करंट इसके जो मुख्य न्यायाधीश है उनका नाम है धनंजय जसवंत चंद्रचूड़। चौंतीस इसके न्यायाधीश हो गए हैं टोटल, जो कि हमने क्वेश्चन में ही देखा। कार्यकाल होता है फ्रेंड्स न्यायाधीशों का पैंसठ वर्ष की आयु तक और संविधान के अनुच्छेद 124 के तहत जो भारत के सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना और गठन का जो है वो प्रावधान मिलता है। नेक्स्ट है हमारा जून 2024 में किसे राज्यसभा में सदन का नया नेता नियुक्त किया गया? राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी है जेपी नड्डा को। नेक्स्ट देखिए, जून 2024 में 18वीं लोकसभा में विपक्ष के नेता कौन बने? Option number B right answer रहेगा राहुल गांधी जो हैं इन्हें 18वीं लोकसभा में विपक्ष के नेता बनाया गया है। नेक्स्ट है हमारा जून 2024 में किसे भारतीय सेना के अगले उप प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया है? Option number C is the correct answer, N S Raja Subramani को। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, किसे जो है professional golf tour of India के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया? Option number B is the correct answer, Kapil Dev को।
नेक्स्ट है, भारत के पहले एआई विश्वविद्यालय यूनिवर्सल एआई यूनिवर्सिटी के कुलपति पद पर किसे नियुक्त किया गया? Right answer option number A रहेगा आपका साइमन मार्क जो है, इन्हें भारत के पहले एआई विश्वविद्यालय के कुलपति पद पर जो है वो नियुक्ति मिली है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो जून 2024 में किसे जो है फिर से एक साल के विस्तार के साथ राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग यानी कि एनएचआरसी के महासचिव के रूप में नियुक्त किया गया? Right answer option number C है आपका भरत लाल को। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसे जो है एसबीआई जनरल इंश्योरेंस के नए एमडी और सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है? Option number A correct answer रहेगा नवीन चंद्र झा को। फ्रेंड्स, आज की जो वीडियो है इसमें हम जैन टू अगस्त तक की आपकी सभी जो है इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स देख रहे हैं, ठीक है, क्योंकि इसमें मैंने सभी जो क्वेश्चन इंक्लूड करे हैं वो एकदम अपडेटेड लिस्ट के साथ हैं। और अगर आप ये एक वीडियो देख लेते हो अपने एग्जाम से पहले तो आपको अपने एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा मदद मिलेगी, क्योंकि जैन से लेकर अगस्त तक की जितनी भी आपकी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट नियुक्तियाँ हुई हैं वो सभी ही क्वेश्चन आपको इसी वीडियो में मिलेंगे, ठीक है। तो वीडियो के साथ आपने एंड तक बने रहना है। इसी के साथ सेशन की तरफ आते हैं, जिसका नेक्स्ट क्वेश्चन है जुलाई 2024 में कौन जो है दूसरे कार्यकाल के लिए यूरोपीय संसद की अध्यक्ष बनने वाली पहली महिला बन गई हैं? Option number B correct answer रहेगा रोबर्टा मेत्सोला जो है ये अपने दूसरे कार्यकाल के लिए यूरोपीय संसद की अध्यक्ष बनने वाली जो है पहली महिला बनी है। आइए यूरोपीय संसद से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखते हैं। तो यूरोपीय संघ के तीन विधायी निकायों में से एक है यूरोपीय संसद, जिसकी स्थापना की बात करें तो वो ही थी 1958 को। मुख्यालय इसके हैं फ्रांस के स्ट्रासबर्ग में और करंट अध्यक्ष इसकी सेकेंड टाइम के लिए बन गई हैं रोबर्टा मेत्सोला। इसके जो प्रधान सचिव हैं यूरोपीय संसद के, उनका नाम है एलेसेंड्रो चियोशेट्टी। नेक्स्ट देखिए, जुलाई 2024 में एशियाई पैरालंपिक समिति ने किसे दक्षिण एशिया के लिए उप क्षेत्रीय प्रतिनिधि नियुक्त किया है? Right answer option number A है आपका दीपा मलिक को। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, एशियाई क्रिकेट परिषद यानी कि एसीसी, इसके जो अध्यक्ष के रूप में फ्रेंड्स नियुक्त हुए हैं वो कौन हुए हैं? राइट आंसर आपका रहेगा option number B Mohsin Naqvi जो हैं ये एसीसी के नए अध्यक्ष बने हैं। एसीसी जो है इसे इंग्लिश में एशियन क्रिकेट काउंसिल कहा जाता है। अगर बात करें इसकी एस्टेब्लिशमेंट की तो वो हुई थी 1983 को। हेडक्वार्टर्स इसके जो हैं वो दुबई में लोकेटेड हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के जो अध्यक्ष के रूप में नियुक्त हुए हैं उनका क्या नाम है? Right answer option number A रहेगा कपिल सिब्बल। नेक्स्ट देखिए, वर्ष 2024 में कौन चिकित्सा सेवा सेना के महानिदेशक के रूप में नियुक्त होने वाली पहली महिला बन गई हैं? तो चिकित्सा सेवा सेना के महानिदेशक के रूप में नियुक्त होने वाली जो पहली महिला बन गई हैं फ्रेंड्स, उनका नाम है Sadhana Saxena Nair. Option number C आपका करेक्ट आंसर रहेगा।
इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करते हैं तो वर्ष 2023 में वायुसेना में एयर मार्शल पद पर प्रमोट किए जाने के बाद साधना सक्सेना को जो है हॉस्पिटल सर्विसेज की डायरेक्टर जनरल बनाया गया था। इस पद पर नियुक्त होने वाली भी वे पहली महिला अधिकारी थी। साधना सक्सेना जो है फ्रेंड्स की वायुसेना की दूसरी महिला मेडिकल ऑफिसर हैं जो कि एयर मार्शल रैंक तक पहुँची हैं। उनसे पहले ये उपलब्धि जो है एयर मार्शल पद्मा बंदोपाध्याय ने हासिल करी थी। नेक्स्ट देखिए, जुलाई 2024 में किसे फिर से लोकसभा में कांग्रेस का उपनेता नियुक्त किया गया? राइट आंसर रहेगा आपका option number B, Gaurav Gogoi को। कांग्रेस ने जो है फ्रेंड्स गौरव गोगोई को लोकसभा सदन में पार्टी का उपनेता नियुक्त करा है। गौरव गोगोई जो है ये असम की जोरहाट सीट में से जो है लोकसभा के सांसद हैं। नेक्स्ट है आपका भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई के जो करंट गवर्नर हैं उनका क्या नाम है? तो option number B right answer रहेगा शक्तिकांत दास। टी रवि शंकर को एक साल के लिए जो है फ्रेंड्स आरबीआई के डिप्टी गवर्नर के रूप में फिर से नियुक्त किया गया है, ठीक है, केंद्र सरकार द्वारा। अगर हम बात करें आरबीआई की तो आरबीआई की स्थापना एक अप्रैल 1935 को करी गई थी। मुख्यालय इसका मुंबई में है। करंट गवर्नर है शक्तिकांत दास और आरबीआई के चार डिप्टी गवर्नर है करंट में। उनके नाम देखते हैं M D Patra, M Rajeshwar Rao, T Ravishankar और स्वामीनाथन जानकी रमन जो हैं वो उनके नाम है। किसे जो है फ्रेंड्स सूरीनाम में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया? तो सूरीनाम में भारत के जो अगले राजदूत बन गए हैं वो बन गए हैं Subhash Prasad Gupta. Option number B right answer रहेगा। इमेज के थ्रू आप इन्हें देख सकते हैं। नेक्स्ट है आपका, जुलाई 2024 में किसे फिर से पश्चिम बंगाल के पुलिस महानिदेशक यानी कि डीजीपी के पद पर नियुक्त किया गया है? Option number A is the correct answer, Rajiv Kumar को। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, किसे भारत संचार निगम लिमिटेड यानी कि बीएसएनएल इसका जो अध्यक्ष है और प्रबंध निदेशक या फिर आप सीएमडी बोल सकते हैं नियुक्त करा गया है? तो इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी रहेगा, रॉबर्ट जेरार्ड रवि जो हैं फ्रेंड्स इन्हें बीएसएनएल का अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक बनाया गया है। ये जो है ये पीके पुरवार का स्थान लेंगे। बीएसएनएल से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखते हैं तो सार्वजनिक क्षेत्र की एक संचार कंपनी है बीएसएनएल, जिसको कि 2000 में स्थापित किया गया था। मुख्यालय इसके भारत की नई दिल्ली में है। नेक्स्ट है, जुलाई 2024 में मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय के जो नए मुख्य न्यायाधीश बने वो कौन बने? Option number A right answer है आपका गुरमीत सिंह संधावालिया।
किसे जो है फ्रेंड्स फिर से उत्कर्ष स्मॉल फाइनेंस बैंक के नए एमडी के रूप में और सीईओ के रूप में नियुक्त करा गया है? तो उत्कर्ष स्मॉल फाइनेंस बैंक के फिर से जो एमडी और सीईओ अपॉइंट हो चुके हैं वो हो चुके हैं Govind Singh. Option number B right answer है आपका। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, किसे राष्ट्रीय क्षय रोग उन्मूलन कार्यक्रम के लिए केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय में प्रधान सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया है? Option number B is the correct answer, Soumya Swaminathan को। नेक्स्ट देखिए, जुलाई 2024 में कौन हरियाणा के मुख्य निर्वाचन अधिकारी नियुक्त हुए? Option number D is the correct answer, Punjab sorry Pankaj Agarwal जो है फ्रेंड्स ये हरियाणा के मुख्य निर्वाचन अधिकारी बने हैं जुलाई 2024 में। आइए इस क्वेश्चन को डीपली समझते हैं। तो हरियाणा में जो है अक्टूबर में होने वाले विधानसभा चुनाव के लिए पंकज अग्रवाल जो हैं इन्हें हरियाणा के मुख्य निर्वाचन अधिकारी के रूप में नियुक्त करा गया है। ये जो है फ्रेंड्स ये 2000 बैच के आईएएस अधिकारी हैं और निर्वाचन विभाग के आयुक्त और सचिव पद की भी इन्हें जिम्मेदारी जो है वो सौंपी गई है। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, जुलाई 2024 में बंधन बैंक के बंधन बैंक जो है इसने किसे अंतरिम एमडी और सीईओ नियुक्त करा है? Option number C is the right answer, Ratan Kumar Kesh को। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, जुलाई 2024 में ब्रिटेन की पहली महिला वित्त मंत्री कौन बनी? तो ब्रिटेन की जो पहली फाइनेंस मिनिस्टर हैं वो बनी है friends Rachel Reeves. Option number A right answer रहेगा आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किसे फिर से भारतीय जीवन बीमा निगम यानी कि एलआईसी का एमडी और सीईओ नियुक्त किया गया है? तो क्या राइट आंसर रहेगा आपका? Option number C Siddharth Mohanty को। नेक्स्ट है, जुलाई 2024 में किसे झारखंड उच्च न्यायालय के पंद्रहवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया था? तो ये नियुक्त हो गए हैं विद्युत रंजन सारंगी। कौन से नंबर के मुख्य न्यायाधीश बने हैं? पंद्रहवें नंबर के, ठीक है, झारखंड उच्च न्यायालय के। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करते हैं। न्यायमूर्ति विद्युत रंजन सारंगी जो है फ्रेंड्स इन्हें झारखंड उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया है और ये पंद्रहवें नंबर के मुख्य न्यायाधीश बने हैं। ये जो है संजय कुमार मिश्रा का स्थान लेंगे। न्यायमूर्ति विद्युत रंजन सारंगी जो हैं ये पहले ओडिशा उच्च न्यायालय के न्यायाधीश थे। नेक्स्ट देखिए, जुलाई 2024 में किसे फिर से यूरोपीय आयोग के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है? Option number A is the correct answer, Ursula von der Leyen जो है फ्रेंड्स इन्हें यूरोपीय आयोग के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है जुलाई 2024 में।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, विनय मोहन क्वात्रा जो हैं इन्हें किस देश में भारत का नया राजदूत नियुक्त करा गया? Option number A is the correct answer, America में। नेक्स्ट इज, किसे जो है भारतीय पुरुष फुटबॉल टीम का नया मुख्य कोच नियुक्त किया गया है? तो भारतीय पुरुष फुटबॉल टीम के जो हैं फ्रेंड्स नए मुख्य कोच बन गए हैं, हेड कोच, तो वो कौन बन गए हैं? Right answer option number C रहेगा आपका, मनोलो मार्केज जो हैं ये नए हेड कोच बन गए हैं इंडियन मेंस फुटबॉल टीम के। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, तो किसे भारतीय लागत लेखाकार संस्थान के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त करा गया? तो institute of cost accountants of India के जो फ्रेंड्स नए चेयरमैन बन गए हैं वो कौन बन गए हैं? Option number A correct answer रहेगा विभूति भूषण नायक। नेक्स्ट देखिए, वर्ष 2024 में फेडरल बैंक के एमडी और सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया? राइट आंसर रहेगा आपका option number D, Krishna Venkat Subramaniam को। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जुलाई 2024 में किसे मोटो जीपी के जो ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया है? Option number C is the correct answer, Shikhar Dhawan को। शिखर धवन जो है फ्रेंड्स इन्हें मोटो जीपी का जो है नया ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया जुलाई 2024 में। नेक्स्ट है आपका ह्यूमन मोबाइल डिवाइस कंपनी ने किसे ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त करा है? Option number A is the correct answer, Sanya Malhotra को। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, तो किसे गोवा में भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म के फिफ्टी फिफ्थ और फिफ्टी सिक्स्थ एडिशन का महोत्सव निदेशक जो है वो नियुक्त किया गया? Option number A is the correct answer, Shekhar Kapur को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आज के सेशन का, तो किसे जो है बहामास कॉमनवेल्थ में भारत का अगला हाई कमिश्नर नियुक्त करा गया? Right answer option number A है आपका संजीव कृष्णन को। नेक्स्ट देखिए, जुलाई 2024 में किसे जो है अंडमान और निकोबार द्वीप समूह का नया पुलिस महानिदेशक नियुक्त किया गया है? राइट आंसर रहेगा option number A, Hargobinder Singh Dhaliwal जो है फ्रेंड्स इन्हें न्यू डीजीपी बनाया गया है अंडमान और निकोबार द्वीप समूह का। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, किसे broadcast engineering consultants India limited यानी कि बीईसीआईएल के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया? राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी रहेगा कमोडोर डी के मुरली को। नेक्स्ट देखिए, जुलाई 2024 में किसे भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक यानी कि सिडबी के नए अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक जिसे कि आप सीएमडी बोल सकते हैं इसके रूप में नियुक्त करा गया है? तो सी सिडबी के जो नए सीएमडी बन गए हैं फ्रेंड्स वो बन गए हैं Manoj Mittal. Option number C आपका एकदम करेक्ट आंसर रहेगा। इमेज के थ्रू आप इन्हें देख सकते हैं। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो ये क्वेश्चन हमने ऊपर ही डिस्कस कर लिया ना, ये रिपीटेड है, ठीक है।
नेक्स्ट है हमारा जुलाई 2024 में किसे पंजाब का नया राज्यपाल और केंद्र शासित प्रदेश चंडीगढ़ के प्रशासक पद पर नियुक्त करा गया है। तो फ्रेंड्स अभी रिसेंट में ही पंजाब के नए गवर्नर बने हैं और उसी के साथ जो है चंडीगढ़ जो कि एक केंद्र शासित प्रदेश है, इसके प्रशासक पद पर भी इन्हें नियुक्ति मिली है। तो इनका क्या नाम है? आपका ऑप्शन नंबर ए जो है एकदम करेक्ट आंसर रहेगा, गुलाब चंद कटारिया। इन्हें जो है पंजाब का न्यू गवर्नर अपॉइंट करा गया है और एडमिनिस्ट्रेटर भी बने हैं ये किसके? चंडीगढ़ के। नेक्स्ट है आपका, किसे महाराष्ट्र रियल एस्टेट विनियामक प्राधिकरण के अध्यक्ष के रूप में चुना गया? Right answer option number A रहेगा मनोज सोनिक को। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, सुहेल एजाज खान जो है ये किस देश में भारत के जो है इन्हें अगला राजदूत नियुक्त करा गया? तो right answer option number C रहेगा आपका यमन में। जुलाई 2024 में किसे असम का जो है नया राज्यपाल बनाया गया? असम के नए राज्यपाल बने हैं Lakshman Prasad Acharya. Option number A जो है आपका करेक्ट आंसर रहेगा। तो फ्रेंड्स अभी जो है रिसेंट में ही नौ जो है आपके राज्यों के नए राज्यपाल बनाए गए थे। इसके ऊपर ऑलरेडी चैनल पे जो है वीडियो अपलोडेड है, जिसमें कि आपको मैंने जो न्यू गवर्नर्स बने हैं उनके बारे में बताया, उसके साथ जो भी सीएम्स बने हैं न्यू अभी रिसेंट में ही उनके बारे में बताया है। तो अगर आपको वो वीडियो देखनी है तो आप ज़रूर देख लीजिएगा, एकदम अपडेटेड वीडियो है वो। उसके अलावा मैं आपको इनके नाम ऐसे ही बता देती हूँ जो कि न्यू राज्यपाल अपॉइंट हुए हैं, आप वीडियो के थ्रू जो है रिवीजन भी कर सकते हैं। तो देखिए हरिभाऊ किशन राव बागड़े जो हैं ये राजस्थान के नए राज्यपाल बने। उसी के साथ जो झारखंड है इसके नए राज्यपाल बन गए हैं संतोष गंगवार। गुलाबचंद कटारिया जो है ये पंजाब और चंडीगढ़ के प्रशासक बने, पंजाब के गवर्नर और चंडीगढ़ के प्रशासक बने। वहीं छत्तीसगढ़ जो है इसके नए राज्यपाल बने रामेन डेका। महाराष्ट्र के नए राज्यपाल बने सीपी राधाकृष्णन। तेलंगाना के नए राज्यपाल बने हैं विष्णुदेव वर्मा और सिक्किम के नए राज्यपाल बने ओम प्रकाश माथुर। लक्ष्मण प्रसाद आचार्य जो हैं फ्रेंड्स इन्हें जो है असम और मणिपुर का जो है, असम के तो ये राज्यपाल बने हैं, इसके अलावा इन्हें जो है मणिपुर के जो है राज्यपाल के रूप में अतिरिक्त प्रभार भी सौंपा गया है। वहीं मेघालय के जो हैं नए राज्यपाल बने हैं सी एच विजय शंकर, ठीक है। और के कैलाशनाथ जो हैं ये पुडुचेरी के नए उपराज्यपाल बने हैं इसी के साथ, ठीक है। कुछ मतलब आठ आपके राज्यों के नए राज्यपाल बने हैं और एक गुलाब चंद कटारिया जो हैं ये चंडीगढ़ के एक प्रशासक बने हैं और पुडुचेरी के जो है नए उपराज्यपाल भी बने के कैलाशनाथ। सब कुछ आपको उस वीडियो में मैंने कवर करवाया है, तो आप उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा। सीएम एंड गवर्नर से है, अभी कुछ दिन पहले ही आई है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, तो यूरोपीय संघ की यूरोपीय परिषद के अध्यक्ष के रूप में जो है फ्रेंड्स फिर से किसे चुना गया है? तो इसका आपका राइट आंसर रहेगा option number C Antonio Costa को।
नेक्स्ट है, भारत के जो पचासवें मुख्य न्यायाधीश बने वो कौन बने? Right answer is option number D, Dhananjay Jashwant Chandrachud. Next देखिए, भारतीय स्टेट बैंक यानी कि एसबीआई के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त करा गया है? ऑप्शन नंबर एक राइट आंसर रहेगा चल्ला श्रीनिवासलू शेट्टी जो हैं इन्हें एसबीआई के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त करा गया है। किसे जो है फ्रेंड्स भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान के निदेशक के रूप में नियुक्त करा गया? राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए रहेगा टी आर शर्मा को। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, किसे जो है अतिरिक्त राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार नियुक्त किया गया? Right answer option number C रहेगा आपका राजेंद्र खन्ना को। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसे राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग यानी कि एनएमसी का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो एनएमसी के जो नए अध्यक्ष बन गए हैं फ्रेंड्स वो बन गए हैं बी एन गंगाधर, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर ए जो है करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट देखिए, किसे जो है उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार नियुक्त करा गया है? Option number C is the correct answer, उपयुक्त दोनों। तो टी वी रविचंद्रन और पवन कपूर जो हैं ये नए राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार जो उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार जो हैं वो बने हैं। नेक्स्ट है आपका जुलाई 2024 में भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई ने किसे कार्यकारी निदेशक के रूप में नियुक्त किया? राइट आंसर रहेगा आपका option number A and B दोनों ही, ठीक है। चारुलता एस्कर और अर्नब कुमार चौधरी जो हैं फ्रेंड्स इन्हें आरबीआई ने जो है कार्यकारी निदेशक बनाया है। किसे जो है पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया? Right answer is option number B, Sheel Nagu जो है इन्हें पंजाब और हरियाणा दोनों स्टेट्स का जो है उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश जो है वो बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, जुलाई 2024 में किसे केंद्र सरकार का प्रमुख प्रवक्ता नियुक्त करा गया? Option number B is the correct answer, Dhirendra K Ojha को। नेक्स्ट देखिए, जून 2024 में किसे अगले विदेश सचिव के रूप में नियुक्त किया गया? तो जो नए हमारे फॉरेन सेक्रेटरी बन गए हैं वो कौन बन गए हैं जून 2024 में? ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर रहेगा विक्रम मिस्त्री। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश को वर्ष 2025-26 के लिए कोलंबो प्रक्रिया का अध्यक्ष नियुक्त किया गया? Option number D is the correct answer, Bharat को। नेक्स्ट है, किसे आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल के निदेशक मंडल के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त करा गया है? Right answer option number B है आपका संदीप बत्रा को।
नेक्स्ट है, वर्ष 2024 में लोकपाल के सचिव के रूप में किसे नियुक्त करा गया? तो लोकपाल के जो नए सचिव बन गए हैं वो बन गए हैं Pradeep Kumar Tripathi. Option number D is the correct answer. Next है हमारा, किसे जो है विश्व पशु स्वास्थ्य संगठन के महानिदेशक के रूप में नियुक्त करा गया? Right answer option number A रहेगा, इमैनुअल सोबेरेन जो है फ्रेंड्स, इन्हें विश्व पशु स्वास्थ्य संगठन के नए महानिदेशक के रूप में नियुक्ति मिली है। आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो किसे इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र के निदेशक के रूप में नियुक्त करा गया है? Right answer option number D है आपका सीजी करहाड़कर जो है फ्रेंड्स, इन्हें इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र के नए निदेशक के रूप में नियुक्ति मिली है। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन है, दीनदयाल बंदरगाह प्राधिकरण के जो अध्यक्ष बने वो कौन बने? Option number A correct answer रहेगा आपका सुशील कुमार सिंह। फ्रेंड्स, आपने जो है in the end of video मुझे बताना है कि इन 170 क्वेश्चंस में से आपको कितनों के आंसर्स जो हैं वो पता थे, कितनों के आंसर्स आपको इस वीडियो के बाद पता चले, ठीक है। और लास्ट में मैं आपसे टू क्वेश्चन का टेस्ट भी लूँगी जिसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में देंगे। और इसके अलावा मैं आपको लास्ट में ये भी बताऊंगी कि आप हमारी पेड ई बुक्स को हमारे वेबसाइट से कैसे बाई कर सकते हैं, जिसमें कि आपको Current Affairs की बुक्स मिलती हैं और Polity की बुक है, तो उन्हें आप कैसे बाई कर सकते हैं, ठीक है। तो वीडियो के साथ आप एंड तक जुड़े रहिएगा। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग यानी कि एनएचआरसी का नया कार्यवाहक अध्यक्ष जो है वो किसे नियुक्त किया गया? ऑप्शन नंबर ए करेक्ट आंसर रहेगा विजया भारती सयानी जो है इन्हें राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग का नया कार्यवाहक अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट है, नीरव कुमार प्रसाद जो है इन्हें किस राज्य का मुख्य सचिव नियुक्त किया गया? राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी रहेगा, आंध्र प्रदेश के जो है फ्रेंड्स नए मुख्य सचिव बनाया गया है इन्हें, नाम है इनका नीरव कुमार प्रसाद। नेक्स्ट आपका, किसे भारतीय विदेश व्यापार संस्थान के कुलपति के रूप में नियुक्त किया गया? Option number C is the correct answer, Rakesh Mohan Joshi जो हैं इन्हें भारतीय विदेश व्यापार संस्थान के नए कुलपति बनाया गया है। पीएनबी मेटलाइफ इंडिया इंश्योरेंस जो है फ्रेंड्स, इसके जो नए एमडी और सीईओ बन गए हैं वो आपके बन गए हैं समीर बंसल, यानी कि आपका option number D right answer है। इमेज के थ्रू आप इन्हें देख सकते हैं। नेक्स्ट हमारे क्वेश्चन है, भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग यानी कि सीसीआई के सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया? Option number C is the correct answer, Inderpal Singh Bindra को। किसे जो है फ्रेंड्स ग्रामीण विकास विभाग में निदेशक नियुक्त किया गया है? तो ग्रामीण विकास विभाग के नए निदेशक बन गए हैं Rajpriya Singh. Option number C correct answer रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किसे नीति आयोग में निदेशक नियुक्त किया गया? Option number C is the correct answer, Ashish Kumar Das को।
नेक्स्ट आपका question, SBI cap ventures limited जो है इसके नए एमडी और सीईओ को नियुक्त हुए हैं? Option number B correct answer रहेगा, प्रेम प्रभाकर जो है फ्रेंड्स इन्हें एसबीआई कैप वेंचर्स लिमिटेड का नया एमडी और सीईओ बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किसे वैश्विक पवन ऊर्जा परिषद इंडिया का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया? राइट आंसर आपका रहेगा option number D Girish Tanti को। संयुक्त राष्ट्र शरणार्थी उच्चायुक्त कार्यालय यानी कि U N sorry U N H C R जो है इसके जो है फ्रेंड्स वैश्विक सद्भावना राजदूत कौन बने हैं? तो इनका नाम है थियो जेम्स, यानी कि आपका option number A correct answer रहेगा। ये जो है फ्रेंड्स वैश्विक सद्भावना राजदूत नियुक्त किए गए हैं संयुक्त राष्ट्र शरणार्थी उच्चायुक्त कार्यालय के। नेक्स्ट है हमारा जून 2024 में लोकसभा के अस्थायी अध्यक्ष जो हैं वो कौन बने? तो लोकसभा के जो अस्थायी अध्यक्ष बने हैं वो बने हैं आपके भर्तृहरि महताब, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर सी एकदम करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ आते हैं तो भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण यानी कि ट्राई के जो नए सचिव बने वो कौन बने? तो ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर है अतुल कुमार चौधरी। नेक्स्ट देखिए, किसे भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में नियुक्त करा गया है? तो भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड के जो नए अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक बन गए हैं वो बन गए हैं Manoj Jain. Option number A correct answer रहेगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है फ्रेंड्स, किसे भारत संचार निगम लिमिटेड यानी कि बीएसएनएल के निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया? Right answer option number D है आपका सुधाकर राव जो है, सुधाकर राव पापा, इन्हें जो है फ्रेंड्स बीएसएनएल का नया निदेशक बनाया गया है। नेक्स्ट देखिए, किसे राष्ट्रीय परीक्षण एजेंसी यानी कि एनटीए के महानिदेशक के अतिरिक्त प्रभार पद पर नियुक्त करा गया? तो एनटीए के महानिदेशक का जो अतिरिक्त प्रभार है ये सौंपा गया है प्रदीप सिंह खरोला को। ऑप्शन नंबर बी आपका एकदम करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किसे न्यू इंडिया इंश्योरेंस के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया? Option number C is the correct answer, Girija Subramaniam को। नेक्स्ट देखिए, भारत के जो नए संसदीय कार्य मंत्री और अल्पसंख्यक कार्य मंत्री बने फ्रेंड्स वो कौन बने? तो जो नए भारत के मिनिस्टर ऑफ पार्लियामेंट्री अफेयर्स और मिनिस्टर ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स बने हैं वो बन गए हैं फ्रेंड्स किरेन रिजिजू, यानी कि आपका option number A correct answer रहेगा।
बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इंडियन फार्मर्स फर्टिलाइजर्स कोऑपरेटिव के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त करा गया? तो इफ्को के जो नए अध्यक्ष बन गए हैं वो बन गए हैं Dilip Sanghani. Option number A correct answer रहेगा। उर्वरक क्षेत्र की अग्रणी कंपनी है फ्रेंड्स इफ्को। इसके जो नए चेयरमैन हैं इसके रूप में दिलीप संघानी को चुना गया है। वे पहले इफ्को के उपाध्यक्ष के पद पर कार्यरत थे। इसी के साथ ये जो है बलवीर सिंह को उपाध्यक्ष भी चुना गया है, ठीक है, और ये जो है अध्यक्ष चुने गए हैं किसके? इफ्को के। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, वर्ष 2024 में भारत के जो नए नौसेना प्रमुख के रूप में नियुक्त हुए हैं वो कौन हुए हैं? तो भारत के नए नौसेना प्रमुख बन गए हैं Dinesh Kumar Tripathi. Option number A आपका एकदम करेक्ट आंसर रहेगा। आइए भारतीय नौसेना के बारे में जानते हैं। तो इसकी स्थापना की गई थी 26 जनवरी 1950 को, नई दिल्ली में इसके हेडक्वार्टर्स है और हर वर्ष हम नौसेना दिवस मनाते हैं 4 दिसंबर को। करंट में जो फ्रेंड्स भारतीय नौसेना के नए उप प्रमुख बना दिए गए हैं वो बना दिए गए हैं कृष्णा स्वामीनाथन, ठीक है। ये भी आपने इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट ध्यान में रखनी है। और जो नए नौसेना प्रमुख बन गए हैं वो आपके बन गए हैं दिनेश कुमार त्रिपाठी। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। तो वर्ष 2024 में भारतीय कुश्ती महासंघ यानी कि डब्ल्यू एफ आई के एथलीट आयोग का जो अध्यक्ष है फ्रेंड्स वो किसे चुना गया? ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर रहेगा आपका नरसिंह पंचम यादव को। भारतीय कुश्ती महासंघ जो है फ्रेंड्स इससे जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको रिवाइज करवा देती हूँ। तो इसकी स्थापना 1967 को हुई थी। करंट में जो इसके हेडक्वार्टर्स है वो नई दिल्ली में लोकेटेड है। अध्यक्ष हैं इसके संजय सिंह। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, ईदाशीषा नोंगरांग जो है ये किस राज्य की पहली महिला पुलिस महानिदेशक बनी है? तो ये पहली महिला पुलिस डीजीपी बनी है फ्रेंड्स, ईदाशीषा नोंगरांग इनका नाम है। तो पूछा गया है क्वेश्चन में कि ये जो है ये किस राज्य की पहली महिला पुलिस महानिदेशक बनी है? तो आपका option number B correct answer रहेगा फ्रेंड्स। मेघालय की जो है ये नई डीजीपी अपॉइंट हुई है और ये मेघालय राज्य की जो है महिला पुलिस महानिदेशक बनने वाली पहली महिला है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा केंद्रीय जांच ब्यूरो यानी कि सीबीआई में अतिरिक्त निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया? Option number C correct answer रहेगा, ए एंड बी दोनों। ए why we Krishna और एन वेणुगोपाल जो हैं इन्हें सीबीआई में अतिरिक्त निदेशक के रूप में नियुक्ति मिली है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करते हैं तो वरिष्ठ भारतीय पुलिस सेवा आईपीएस अधिकारी हैं ए why we Krishna और एन वेणुगोपाल को केंद्रीय जांच ब्यूरो यानी कि सीबीआई में अतिरिक्त निदेशक नियुक्त करा गया है। सीबीआई जो है इसे हिंदी में केंद्रीय जांच ब्यूरो कहा जाता है, जिसकी स्थापना 1 अप्रैल 1963 को की गई थी। मुख्यालय इसके नई दिल्ली में है। करंट में जो सीबीआई के निदेशक है फ्रेंड्स उनका नाम है प्रवीण सूद। नेक्स्ट देखिए, किसे जो है प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो यानी कि पीआईबी के प्रधान महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है?
Option number D correct answer रहेगा आपका शेफाली बी शरण जो है इन्हें पीआईबी के प्रधान महानिदेशक के रूप में नियुक्ति मिली है। पीआईबी जो है फ्रेंड्स इसका गठन किया गया था जून 1919 को, मुख्यालय इसके नई दिल्ली में है और करंट में हमारे सूचना एवं प्रसारण मंत्री जो है उनका नाम है अनुराग ठाकुर। नेक्स्ट आपका, किसे आकाशवाणी समाचार के महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया? Option number A correct answer रहेगा मौसमी चक्रवर्ती को। नेक्स्ट देखिए, मार्च 2024 में ऑटोमोटिव टायर मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन का जो नया अध्यक्ष है फ्रेंड्स वो किसे नियुक्त किया गया है? Option number B correct answer है अर्नब बनर्जी को। अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय जो है फ्रेंड्स इसकी महिला पहली जो महिला कुलपति है ये बन गई हैं आपकी नईमा खातून। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर रहेगा। ठीक है, अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की ये जो है पहली महिला कुलपति बनी है। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, तो किसे जो है वस्तु एवं सेवा कर अपीलीय न्यायाधिकरण का अध्यक्ष जो है वो नियुक्त किया गया? ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर है संजय कुमार मिश्रा को। नेक्स्ट है, किसे राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड यानी कि एनएसजी के महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया? तो एनएसजी के नए महानिदेशक आपके बन गए हैं Nalin Prabhat. Option number C आपका एकदम करेक्ट आंसर है। राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड जो है फ्रेंड्स अगर बात करें इसकी स्थापना की तो ये हुई थी 16 अक्टूबर 1984 को नई दिल्ली में इसके हेडक्वार्टर्स हैं। नेक्स्ट देखिए, अप्रैल 2024 में associated chambers of commerce and industry of India यानी कि एसोचैम इसके जो नए अध्यक्ष बन गए वो कौन बन गए? Option number A right answer है आपका संजय नायर। एसोचैम की स्थापना 1920 में हुई थी और मुख्यालय इसके नई दिल्ली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के नए नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक यानी कि सीएजी जो बने हैं वो कौन बने? Option number B is the correct answer Girish Chandra Murmu. Next देखिए, लोकपाल का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? Option number A correct answer रहेगा आपका अजय मानिक राव खानविलकर जो है फ्रेंड्स इन्हें लोकपाल का नया अध्यक्ष बनाया गया है। सूरत डायमंड बोर्स के जो नए अध्यक्ष बने वो कौन बने? तो वो बने हैं Govind Dholakia. Option number A right answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मार्च 2024 में फिक्की लेडीज ऑर्गेनाइजेशन एफएलओ की जो अध्यक्ष बनी है वो कौन बनी? Option number B is the correct answer Jayashree Das Verma.
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, किसे जो है डाक विभाग का सचिव नियुक्त करा गया? ऑप्शन नंबर बी करेक्ट आंसर रहेगा वंदिता कौल जो है फ्रेंड्स, इन्हें डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट का नया सचिव बनाया गया है। बात करते हैं भारतीय डाक के बारे में, तो इसकी स्थापना एक अक्टूबर 1854 को हुई थी। नई दिल्ली में इसके हेडक्वार्टर्स हैं। करंट में इसके जो प्रमुख मंत्री हैं फ्रेंड्स वो होते हैं हमारे संचार मंत्री जो कि हैं अश्विनी वैष्णव। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, तो राष्ट्रीय महिला हॉकी टीम के जो कोच बने हैं वो कौन बने हैं? Option number A right answer रहेगा हरेंद्र सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, अप्रैल 2024 में सोलहवें वित्त आयोग का सदस्य जो है वो किसे नियुक्त किया गया? Right answer option number A रहेगा आपका मनोज पांडा को। नेक्स्ट देखिए, अप्रैल 2024 में विशेष सुरक्षा समूह एसपीजी के महानिरीक्षक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Option number B is the correct answer, Lav Kumar को। नेक्स्ट हमारा question, Konkan railway corporation limited जो है फ्रेंड्स इसके नए अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक किसे नियुक्त किया गया? ऑप्शन नंबर ए आपका एकदम सही आंसर रहेगा, संतोष कुमार झा जो है फ्रेंड्स वो नए सीएमडी बन गए हैं कोंकण रेलवे कॉरपोरेशन लिमिटेड के। 1992 बैच के भारतीय रेलवे यातायात सेवा अधिकारी हैं संतोष कुमार झा, इन्हें जो है कोंकण रेलवे कॉरपोरेशन लिमिटेड का नया अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक नियुक्त करा गया है। कोंकण रेलवे कॉरपोरेशन लिमिटेड जो है इसकी स्थापना करी गई थी 19 जुलाई 1990 को और मुख्यालय इसके हैं नवी मुंबई महाराष्ट्र में। नेक्स्ट आपका राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग यानी कि एनसीएससी का अध्यक्ष जो है वो किसे नियुक्त किया गया? Option number B is the correct answer, Kishore Makwana को। फ्रेंड्स राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग जो है इसकी स्थापना की गई थी 1978 को। ये जो है ये एक संवैधानिक निकाय है जो कि साल 2003 में हुए एटी नाइन्थ संविधान संशोधन के तहत राष्ट्रीय अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति आयोग को दो अलग-अलग आयोगों में बांटा गया था। ये दो आयोग हैं राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग और अनुसूचित जनजाति आयोग। नेक्स्ट आपका इंडियन स्टील एसोसिएशन यानी कि आईएसए के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? Option number A correct answer रहेगा Naveen Jindal. Indian steel association जो है इसकी स्थापना की बात करें तो वो 2014 में हुई थी और मुख्यालय इसके हैं नई दिल्ली में। इंडियन स्टील एसोसिएशन के अनुसार ये भारत के कच्चे इस्पात उत्पादन के पैंसठ प्रतिशत भाग का प्रतिनिधित्व जो है वो करता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, वर्ष 2024 में किसे भारतीय वैक्सीन निर्माता संघ आईवीएमए का अध्यक्ष नियुक्त किया गया?
Option number C correct answer रहेगा कृष्ण एला को। आईवीएमए जो है फ्रेंड्स, इसकी स्थापना की बात करें तो वो 2010 को हुई थी और मुख्यालय कहाँ पे है? हैदराबाद में। Next important question, Prasar Bharati के जो नए अध्यक्ष बने वो कौन बने? Option number D is the correct answer, Navneet Kumar Sehgal जो है इन्हें प्रसार भारती का नया अध्यक्ष बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड यानी कि सेबी की जो नई अध्यक्ष बनी है फ्रेंड्स वो कौन बनी है? आपका जो ऑप्शन नंबर डी है ये एकदम करेक्ट आंसर है, माधवी पुरी बुच ये नई अध्यक्ष बनी है सेबी की। सेबी जो है फ्रेंड्स इसको हिंदी में कहा जाता है भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड। बात करें इसकी स्थापना की तो वो हुई थी 12 अप्रैल 1988 को। मुख्यालय कहाँ पे है? मुंबई में है। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, तो केंद्रीय सतर्कता आयोग यानी कि सीवीसी का सतर्कता आयुक्त जो है वो किसे नियुक्त करा गया? Option number A correct answer है ए एस राजीव को। नेक्स्ट देखिए, भारत के नए मुख्य चुनाव आयुक्त कौन बने? Option number B correct answer है राजीव कुमार जो है फ्रेंड्स ये भारत के नए मुख्य चुनाव आयुक्त बने हैं, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट। इसके अलावा जो है फ्रेंड्स जो भारत के नए चुनाव आयुक्त बने हैं वो बने हैं ज्ञानेश कुमार और सुखबीर सिंह संधू। ये हैं मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार और ज्ञानेश कुमार और सुखबीर सिंह संधू को चुनाव आयुक्त चुना गया है। कुछ अन्य इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करवा देती हूँ आपको इसी क्वेश्चन में से जो निकलते हैं। तो उपचुनाव आयुक्त जो है हमारे, उनका नाम भी आपको पता होना चाहिए, तो उनका नाम है अजय भादु। भारतीय निर्वाचन आयोग जो है फ्रेंड्स, अगर बात करें इसकी स्थापना की तो 25 जनवरी 1950 को इसकी स्थापना हुई थी और नई दिल्ली में इसके हेडक्वार्टर्स हैं। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, मार्च 2024 में किसे चुनाव आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया? Option number C correct answer है उपयुक्त दोनों, ज्ञानेश कुमार और सुखबीर सिंह संधू ये नए चुनाव आयुक्त बने मार्च 2024 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, संसद सुरक्षा का प्रमुख जो है वो किसे नियुक्त किया गया? Option number A is the correct answer, Anurag Agarwal जो है फ्रेंड्स ये संसद सुरक्षा के नए प्रमुख बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, तो भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? Option number C is the correct answer, Anil Kumar Lahoti को। नेक्स्ट है, सशस्त्र सीमा बल यानी कि एसएसबी के जो महानिदेशक हैं वो कौन बने? Option number B right answer रहेगा दलजीत सिंह चौधरी, और इन्हें जो है अभी बीएसएफ के भी जो है फ्रेंड्स महानिदेशक का अतिरिक्त प्रभार सौंपा गया है। ठीक है, इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट, केंद्र सरकार ने सोलहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया?
Option number B correct answer रहेगा आपका डॉक्टर अरविंद पनगड़िया को सोलहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष बनाया गया है केंद्र सरकार के द्वारा। वित्त आयोग के बारे में आपको बता देती हूँ तो वित्त आयोग जो है ये एक संवैधानिक संस्था है और संविधान के अनुच्छेद 280 के तहत जो है इसका प्रावधान दिया गया है। फ्रेंड्स, केंद्र और राज्यों के बीच पैसा जो है वो कितना बंटेगा, कैसे बंटेगा, इसकी जो देखरेख करता है वो आपका करता है वित्त आयोग, ठीक है। और उसी के ये जो है सोलहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष बना दिया गया है डॉक्टर अरविंद पनगड़िया को। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं तो केंद्र सरकार ने केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल यानी कि सीआरपीएफ का महानिदेशक किसे नियुक्त किया? ऑप्शन नंबर आपका ए करेक्ट आंसर रहेगा अनीश अनीश दयाल सिंह को। नेक्स्ट है, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल यानी कि सीआईएसएफ इसकी जो है प्रमुख बनने वाली पहली महिला कौन बनी? Option number B is the correct answer, Neena Singh जो है फ्रेंड की सीआईएसएफ की प्रमुख बनने वाली पहली महिला बनी है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, भारतीय ओलंपिक संघ यानी कि आईओए की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी? Option number B correct answer रहेगा पीटी उषा, ठीक है। इन्हें जो है भारतीय ओलंपिक संघ की अध्यक्ष बनाया गया है और ये भारतीय ओलंपिक संघ की अध्यक्ष बनने वाली पहली महिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, बाईसवें विधि आयोग के अध्यक्ष कौन बने? Option number B is the correct answer, न्यायमूर्ति ऋतुराज अवस्थी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग यानी कि एनएससी के जो नए अध्यक्ष बने फ्रेंड्स वो कौन बने? Option number D correct answer रहेगा आपका राजीव लक्ष्मण करंदीकर जो है इन्हें एनएससी के नए अध्यक्ष बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, federation of Indian export organisation का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? Option number B is the correct answer, Ashwini Kumar को। Federation of Indian export organisation जो है फ्रेंड्स इसके महानिदेशक एवं सीईओ हैं डॉक्टर अजय सहाय और इसका गठन किया गया था 1965 को। मुख्यालय कहाँ पे है? नई दिल्ली में है। नेक्स्ट है, भारतीय ओलंपिक संघ के सीईओ जो हैं वो कौन बने? Option number D correct answer रहेगा आपका रघुराम अय्यर जो हैं इन्हें भारतीय ओलंपिक संघ के नए सीईओ बनाया गया है। भारतीय ओलंपिक संघ के बारे में जान लेते हैं तो फ्रेंड्स इसकी अध्यक्ष हैं पीटी उषा जो कि पहली महिला अध्यक्ष बनी। इसकी स्थापना इसकी 1927 में हुई थी, मुख्यालय इसके नई दिल्ली में है और आईओसी के जो संस्थापक हैं वो हैं हैरी बक और आर्थर नोयरेन। नेक्स्ट है, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी कि सीबीएसई के जो नए अध्यक्ष बने वो कौन बने? Option number D is the correct answer, Rahul Singh. और सीबीएसई जो है फ्रेंड्स इसकी जो स्थापना है ये आपकी कब करी गई थी? 1929 में और इसके जो हेडक्वार्टर्स हैं वो आपके हैं नई दिल्ली में।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं। संयुक्त राष्ट्र में भारत के जो स्थायी प्रतिनिधि बने हैं वो कौन बने? Option number B is the correct answer, Arindam Bagchi. Arindam Bagchi जो है फ्रेंड्स, इन्हें यूएन में भारत के स्थायी प्रतिनिधि के रूप में चुना गया है। यूएन जो है इसकी स्थापना हुई थी 24 अक्टूबर 1945 को। न्यूयॉर्क में इसके मुख्यालय हैं। करंट अध्यक्ष हैं यूएन के एंटोनियो गुटेरस। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय वाणिज्य एवं उद्योग महासंघ यानी कि फिक्की के नए अध्यक्ष कौन बने? Option number B is the correct answer, Anish Shah. Next question, केंद्र सरकार ने भारत तिब्बत सीमा पुलिस यानी कि आईटीबीपी का जो नया महानिदेशक बनाया है वो किसे बनाया है? Option number B is the correct answer, Rahul Rasgotra जो हैं ये आईटीबीपी के नए महानिदेशक बने हैं। आईटीबीपी जो है इसकी स्थापना हुई थी 24 अक्टूबर 1962 को और इसके हेडक्वार्टर्स हैं नई दिल्ली में। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, भारत के जो पहले दलित मुख्य सूचना आयुक्त बने हैं वो कौन बने हैं? तो भारत के पहले दलित जो सीआईसी बने हैं फ्रेंड्स वो आपके बन गए हैं Hiralal Samariya. Option number A आपका एकदम करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट हमारा question, research and analysis wing यानी कि रॉ के नए मुख्य नए प्रमुख जो हैं वो कौन बने? Right answer option number B है आपका रवि सिन्हा। रो जो है फ्रेंड्स इसकी स्थापना हुई थी इक्कीस सितंबर 1968 को और इसके हेडक्वार्टर्स है नई दिल्ली में। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, रेलवे बोर्ड की जो पहली महिला अध्यक्ष और सीईओ बनी है वो कौन बनी है? Option number A right answer रहेगा आपका जया वर्मा सिन्हा। ये पहली महिला अध्यक्ष और सीईओ बनी है फ्रेंड्स रेलवे बोर्ड की। रेलवे बोर्ड की बात आई है तो भारतीय रेलवे से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का रिवीजन करते हैं। तो स्थापना हुई थी भारतीय रेलवे इसकी 16 अप्रैल 1853 को, नई दिल्ली में हेडक्वार्टर्स हैं। रेलवे मंत्री हैं हमारे करंट में अश्विनी वैष्णव। नेक्स्ट इज, भारतीय थल सेना के जो नए प्रमुख बने हैं फ्रेंड्स वो कौन बने? Option number B correct answer रहेगा आपका उपेंद्र द्विवेदी। नेक्स्ट देखिए, रक्षा मंत्रालय के नए महानिदेशक कौन बने हैं? Option number A correct answer है समीर कुमार सिन्हा जो है इन्हें रक्षा मंत्रालय के नए महानिदेशक बनाया गया है। आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो जनवरी 2024 में रेलवे बोर्ड के सचिव का पदभार जो है वो किसने संभाला? तो ये संभाला अरुणा नायर ने। आपका ऑप्शन नंबर डी जो है वो एकदम करेक्ट आंसर रहेगा।
इसी के साथ आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो विदेश मंत्रालय के जो नए प्रवक्ता बने वो कौन बने? ऑप्शन नंबर ए आपका एकदम करेक्ट आंसर है, रणधीर जायसवाल जो है फ्रेंड्स ये विदेश मंत्रालय के नए प्रवक्ता बने हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स भारत के जो करंट विदेश मंत्री हैं उनका नाम भी आपको ध्यान में रखना है, सुब्रमण्यम जयशंकर जो हैं ये करंट में हमारे विदेश मंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त करा गया? तो बीएसई के नए अध्यक्ष बन गए हैं Pramod Agarwal. Option number C आपका सही रहेगा। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के बारे में जानते हैं तो इसकी स्थापना की गई थी 9 जुलाई 1875 को और मुख्यालय इसके हैं मुंबई में। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, भारत के जो नए महासर्वेक्षक बने वो कौन बने? Option number D is the correct answer, Hitesh Kumar S Makwana ये भारत के नए महासर्वेक्षक बने हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, सीमा सड़क संगठन यानी कि बीआरओ इसके जो 28वें नंबर के महानिदेशक बने वो कौन बने? Option number D correct answer है रघु श्रीनिवासन, बीआरओ के 28वें नंबर के महानिदेशक बने हैं। और बीआरओ जो है फ्रेंड्स इसकी स्थापना की गई थी 7 मई 1960 को और इसके जो हेडक्वार्टर्स हैं वो आपके कहाँ हैं? नई दिल्ली में। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, रेलवे सुरक्षा बल सेवा यानी कि आरपीएफएस के नए महानिदेशक कौन बने? Option number C right answer है आपका मनोज यादव। नेक्स्ट देखिए, भारतीय फिल्म और टेलीविजन संस्थान के जो नए अध्यक्ष बने हैं फ्रेंड्स वो कौन बने? Option number B correct answer है आर माधवन, इन्हें जो है भारतीय फिल्म और टेलीविजन संस्थान का नया अध्यक्ष बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तो भारत के जो सॉलिसिटर जनरल है फ्रेंड्स वो कौन है? Option number C correct answer है तुषार मेहता। नेक्स्ट देखिए, भारतीय तटरक्षक बल यानी कि आईसीजी के जो 25वें नंबर के महानिदेशक बने वो कौन बने? ऑप्शन नंबर सी आपका एकदम करेक्ट आंसर रहेगा, राकेश पाल जो हैं ये आईसीजी के 25वें नंबर के महानिदेशक बने हैं। इमेज के थ्रू आप इन्हें देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं, तो केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो यानी कि सीबीआई के जो नए निदेशक बन गए वो कौन बन गए? ऑप्शन नंबर बी आपका सही रहेगा, प्रवीण सूद। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग यानी कि सीसीआई की जो पहली महिला अध्यक्ष बनी वो कौन बनी? ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर है रवनीत कौर, ये जो है फ्रेंड की भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग की पहली महिला अध्यक्ष बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तो भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड यानी कि बीसीसीआई के जो नए अध्यक्ष बने हैं वो कौन बने? Option number A right answer है रोजर बिन्नी।
भारत के नए लेखा महानियंत्रक यानी कि सीजीए जो है वो कौन बने? Option number B correct answer रहेगा एस एस दुबे जो हैं ये भारत के नए लेखा महानियंत्रक हैं। नेक्स्ट है हमारा राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक यानी कि नाबार्ड, इसके जो नए अध्यक्ष बन गए हैं फ्रेंड्स वो कौन बन गए हैं? तो नाबार्ड के नए अध्यक्ष बन गए हैं K V Shaji. Option number C आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन यानी कि डीआरडीओ के नए अध्यक्ष कौन बने? Option number B right answer है समीर वी कामत। नेक्स्ट है, भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र यानी कि बीएआरसी के चौदहवें निदेशक कौन बने? Right answer option number A रहेगा विवेक भसीन जो हैं ये भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र के चौदहवें निदेशक बने। भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र जो है फ्रेंड्स इसकी स्थापना की गई थी 3 जनवरी 1954 को। मुख्यालय कहाँ पे है? मुंबई में। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण यानी कि जीएसआई के जो नए महानिदेशक बन गए फ्रेंड्स वो कौन बन गए? तो राइट आंसर आपका इस क्वेश्चन का रहेगा option number D Janardan Prasad. Next question हमारा, किन भारतीय खिलाड़ियों को पेरिस ओलंपिक 2024 के उद्घाटन समारोह के लिए महिला और पुरुष ध्वजवाहक के रूप में नियुक्त किया गया? Option number D right answer है आपका बी एंड सी दोनों, पीवी सिंधु और अचंता शरत कमल जो है फ्रेंड्स इन्हें पेरिस ओलंपिक 2024 के उद्घाटन समारोह के लिए महिला और पुरुष ध्वजवाहक के रूप में चुना गया था। और जो क्लोजिंग सेरेमनी की जो ध्वजवाहक चुनी गई है फ्रेंड्स वो चुनी गई है मनु भाकर, ठीक है, क्लोजिंग सेरेमनी की। ये तो ओपनिंग सेरेमनी के थे, इन्हें क्लोजिंग सेरेमनी के जो है लिए ध्वजवाहक चुना गया है और इन्होंने जो है हमें पेरिस ओलंपिक में दो मेडल्स जितवाए हैं, ब्रॉन्ज कांस्य पदक, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाने से पहले आपको कुछ ग्रीष्मकालीन ओलंपिक के बारे में बता दूं तो ये इसका थर्टी थर्ड एडिशन है जो कि पेरिस में हो रहा है। 26 जुलाई से 11 अगस्त 2024 तक ये फ्रांस की राजधानी पेरिस में होंगे। पेरिस ने जो है फ्रेंड्स इससे पहले 1900 और 1924 में भी ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों की मेजबानी करी थी। 2024 के ओलंपिक खेलों में जो है 10,000 से ज़्यादा एथलीट और हज़ारों दर्शक जो हैं वो शामिल होंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, किसे प्रधानमंत्री के प्रधान सचिव के रूप में नियुक्त किया गया? ऑप्शन नंबर जो है आपका बी करेक्ट आंसर है, पीके मिश्रा जो है फ्रेंड्स ये पीएम के प्रधान सचिव बने हैं। नेक्स्ट है, नीति आयोग के नए सीईओ कौन बने? तो नीति आयोग के नए सीईओ अपॉइंट हो चुके हैं बी वी आर सुब्रमण्यम, यानी कि आपका option number A right answer है।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारत की जो पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति हैं वो कौन बनी? Right answer option number C है द्रौपदी मुर्मू जी। संथाल जनजाति से इनका संबंध है और ये भारत की पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति हैं। वहीं फ्रेंड्स भारत के जो उपराष्ट्रपति हैं करंट, उनका नाम है जगदीप धनखड़, जो कि चौदहवें नंबर के उपराष्ट्रपति हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, भारत के जो नए महान्यायवादी बने वो कौन बने? Option number A right answer है आर वेंकट रमनी, जो है फ्रेंड्स के भारत के नए महान्यायवादी बने हैं। नेक्स्ट इज भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो जो है इसके नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो इसरो के अध्यक्ष हैं एस सोमनाथ करंट में। ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यानी कि यूजीसी के नए अध्यक्ष कौन बने? Option number B right answer है एम जगदीश कुमार, ये जो है ये यूजीसी के नए अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, राष्ट्रीय परीक्षण एजेंसी यानी कि एनटीए के नए महानिदेशक कौन बने? ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर है सुबोध कुमार। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के नए अध्यक्ष कौन बने? ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर है संतोष कुमार यादव। फ्रेंड्स इन्हें जो है भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण का नया अध्यक्ष बनाया गया है। नेक्स्ट है भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण के नए सीईओ जो हैं वो कौन बने? Option number C correct answer है अमित अग्रवाल। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड यानी कि सीबीआईसी के नए अध्यक्ष कौन बने? तो वो आपके बन गए हैं Sanjay Kumar Agarwal. Option number D right answer रहेगा। तो फ्रेंड्स इसी के साथ हमारी आज की वीडियो कंप्लीट होती है। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी और आपने मुझे वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना है कि इन 172 क्वेश्चन में से आपको कितनों के आंसर्स जो हैं वो पता थे, क्योंकि इससे पता चल सकेगा आपको कि आपके एग्जाम के लिए कितनी प्रिपरेशन हो चुकी है, कितनी की आपको ज़रूरत है। अब आपसे मैं टू क्वेश्चन का टेस्ट लूँगी जिसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में देंगे कंप्लीट वीडियो देखने के बाद। इसके अलावा मैं आपको हमारी बुक्स के बारे में भी बताऊँगी। तो टेस्ट वाला पार्ट पहले देख लीजिए। जुलाई 2024 में किसे भारतीय पुरुष क्रिकेट टीम के नए मुख्य कोच के रूप में नियुक्त किया गया है? फोर ऑप्शंस आपके पास है स्क्रीन के ऊपर, राइट आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में देंगे। इसके अलावा आपके लिए सेकंड क्वेश्चन है टेस्ट का, जून 2024 में 18वीं लोकसभा में विपक्ष के जो नेता बने वो कौन बने? फोर ऑप्शंस आपके पास है, राइट आंसर आप कमेंट सेक्शन में देंगे। तो यहीं पे हमारी वीडियो कंप्लीट होती है। अब आपको बता दूं, अगर आपको हमारी ई बुक्स बाई करनी है फ्रेंड्स तो हमारी वेबसाइट है W W dot Ravi books P D F dot com के नाम से। यहाँ पे आपको हमारी इंडियन Polity की पेड पी डी एफ मिल जाएगी। अगर आप कोई भी कॉम्पिटेटिव exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उसके लिए आपकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगी ये। इसके अलावा फ्रेंड्स हमारी जो है Current Affairs की बुक्स मिल जाएंगी आपको हमारी ई बुक्स पे, अगर आपको यहाँ पे हमारी वेबसाइट पे, सॉरी देखिए अगर आपको मंथली वाइज चाहिए ना Current Affairs की बुक्स तो वो भी आपको मिल जाएंगी जैन से लेके जुलाई तक की। अभी जुलाई की भी रिसेंट में ही लॉन्च हो जाएगी, ठीक है, वन और टू डेज़ में।
तो वो आप बाई कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको मर्ज ई बुक चाहिए जैन टू जून तक की या फिर जैन टू जुलाई तक की लास्ट सेवन मंथ की, तो वो भी आप बाई कर सकते हैं इसी वेबसाइट के थ्रू। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक रहता है, ज़रूर चेकआउट कीजिएगा और इजीली वहाँ से आप हमारी वेबसाइट पे पहुँच के अपने अकॉर्डिंगली अपनी बुक्स खरीद सकते हैं। अगर आप इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हैं तो आपको इंग्लिश मीडियम में भी बुक्स मिल जाएंगी। वहाँ पे जैसे ही आप हमारी वेबसाइट को ओपन करोगे ना, वहाँ पे आपको टू ऑप्शंस मिलेंगे, एक तो रहेगा इंग्लिश मीडियम का, एक हिंदी मीडियम का। अगर आप इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हैं तो इंग्लिश मीडियम वाले ऑप्शन पे जाके आप इंग्लिश मीडियम की बुक्स बाई कर सकते हैं और हिंदी मीडियम वाले पर जाके हिंदी मीडियम्स की, ठीक है। डेली जो Current Affairs की क्लास होती है सुबह पाँच बजे फ्रेंड्स, उसका आपको फ्री पीडीएफ जो है वो दिया जाता है हमारे Telegram channel Current Affairs by Ravi पर। तो अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं करा है तो ज़रूर ज्वाइन करिए हमें टेलीग्राम पे। यहाँ पे आपको बाकी भी जो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन रहती है यहाँ पे प्रोवाइड करवाई जाती है, बाकी की जो अपडेट्स होती हैं वीडियो से रिलेटेड वो आपको यहीं पे दी जाती है। तो ज़रूर ज्वाइन करिए टेलीग्राम पे, हमारे साथ जुड़िए। फ्री बुक्स भी आपको मिलती है जिससे आपका Current Affairs का रिवीजन हो जाता है। फ्रेंड्स अभी रिसेंट में ही हमने अपना जो है मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च करा है, Ravi Study I Q G K के नाम से है। यहाँ आप जाके जो है फ्री टेस्ट लगा सकते हैं, फ्री क्विज जो भी डेली सी ए आपको प्रोवाइड करवाया जाता है हमारे इस चैनल पे, वहाँ का आप जहाँ पे जाके फ्री क्विज लगा सकते हैं और इससे जो है आपका रिवीजन हो जाता है एक बार फिर से। और ई बुक्स का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट सेक्शन में पिन मिलेगा, तो आप वहाँ से जाके हमारी ई बुक्स को बाई कर सकते हैं। एकदम रीज़नेबल प्राइजेस पे जो है आपको हमारी ई बुक्स मिलती हैं। देखिए फोर्टी प्राइस होता है जो कि मंथली बुक होती है, फोर्टी के बीच में होता है, और जो आपकी मर्ज ई बुक होगी वो थोड़ी ज़्यादा महंगी होती है, ठीक है, वो आपको फिफ्टी सिक्स तक मिलेगी। तो ये काफ़ी ज़्यादा कम प्राइस में आपको एकदम बेहतर कंटेंट हम प्रोवाइड करवाते हैं हमारी ई बुक्स में। तो आप हमारी बुक्स को ज़रूर खरीदिए अपने एग्ज़ाम से पहले, और आपके एग्ज़ाम में ये बुक आपकी काफ़ी ज़्यादा मदद करेंगी। इसी के साथ यहीं पे आज का सेशन कंप्लीट करते हैं। Thank you so much for watching this video and wish you all the very best for your upcoming exams. Friends आपको नेक्स्ट वीडियो जिस भी टॉपिक पे चाहिए आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, मैं आपके लिए ज़रूर उस वीडियो को लेकर आऊँगी, ठीक है। तो कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए। तो चलिए अब आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और इम्पॉर्टेंट सेशन के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखिए।